ब्रीक केवाल आपका स्वागत है सोलन में नाटी किंग की अध्यक्ष्टा में प्रेस भारता का आयोजिन किया गया उन्होंने बताया कि इस बार बे सोलन के उबरते हुए गाये के साथ गानों की शूटिंग हिमाचल से बाहर करने जा रहे हैं जिसमें बे गौळ और आसबास के खेत्रों को अपनी नाटियों में फिलमाएंगे उन्होंने कहा कि बे पिछले काफी बर्षों से हिमाचली नाटियों में केवल हिमाचल को ही दरशाते थे लेकिन इस बार में कुछ हटकल करना चाहते हैं ताकि हिमाचल वासियों को नाटियों में कुछ नयाद देखने को मिले सोनलन के समिप छोटे से गाम घरू के किसान पिछले काफी बर्षों से पानी के किलत की वज़ासे हैं उपलब नहीं था जिसकी बज़ा से उनके खेत खलीयन सूकते जा रहे थे काफी बर्षों पहले बहाँ कुल हुआ करती थी लेकिन खरन की वज़ा से यहां कुले तूटके और उनके तूटते ही उनके खेतवी सुपने अरम हो गे थे गाम के किसान पिछले काफी वर्सों से पानी की कुल कुठी करवाने की मांग कर रहे थे लेकिन उनकी कोई सुनवाई नहीं हो रही थी इसलिए उन्होंने अब बाच्वा नेता राजिष कश्यप शे संपरिक किया और उन्हें अपने गाम के समस्या से अबगत करवाया राजिष कश्यप गाम वाशियों को लेकर उपायुक्ष से मिले जहां उन्हें अब कुल निर्मन का आशवाशन दे दिया गया है जिसके चलते गाउं वासी खुश नजरा रहे हैं बाचपा नेता राजिश कशप ने बताया कि घरू गाम के पास चल रही रेव की खानों की वज़ा से बहां की कुल तूर चुकी थी जिसकी वज़ा से किसानों के खेट सूकनी की कगार पर पहुँच चुके थे उनका क्रिसी बेफसाई चौपट हो गया था उन्होंने बताया कि करीवन साथ वर्षों से किसान कुल निर्माण की मांग कर रहे थे आज वे किसानों के साथ उपायुक से मिले और खुशी की बात ये है कि उन्होंने कुल निर्माण के लिए पंदरा लाक रुपे मंजूर किये हैं ये कुल फिर से रेत की खान की वज़े से न टूटे इसके लिए भी परवंद किये जाएंगे और ये लोग वटर और टमाटर और काफी जो हमारी सबजियां है उसको वहाँ उसका उत्पादन करते हैं उसके वहाँ पे काफी कमी आगे थी लोगों को बहु जादा प्रेशानी थी और आये भी इनकी बहुत काम होगी थी तो हमने बीसी साब को इसके बारे में बताया है कि ये पिज़ी तरह की डेमेज नहीं होनी जी आने वाले फिचल में तो उसके लिए ये भी दंगे लगा करके और उसका पका निर्माण किया जागा कि पहले ये कछी बूल भी अब ये पका निर्माण किया जहा investigator जोग हैं वो सभी यहाँ और उन्हे पहले अदे घंआन्य डमांड की था इस तरह से जो पूल है उसको जल्दी से जल्दी त्यार किया जाए ता एक लक्षा भी जो रीकंस्ट्रक्शन का पहले IPS डिपार्टमेंट ने त्यार करके दिया है तो उसकी रीकंस्ट्रक्शन के लिए आज बीसी साब ने जो है 15 लाख संक्शन की और मैं समस्ता हूँ एक कुछी दिनों में ये कारे जो है शुरू हो जाए तो ये थास दिनपर का कारे करम कल फिर हाजर होंगे नहीं गत्विदियों के साथ आप ऐसे ही जुड़े रही है एस टूड़े के साथ नमश्कार